हेलो फ्रेंड्स मैं सरितर डावरा आज मैं आप लोगों के लिए देखिये कि ये छोटा सब बेबी इनर लेके आई हूँ ये जो बेबी इनर है ये जीरो साइस में जीरो साइस बेबी इनर होता है जो वो न्यू बोन बेबी से लेके 6 माईने तक के बच्चे को बड़ा इजी करें मेरा कल कम्प्लीट हो गया था सुबह तक तो अब मैं इसको बनाना बताती हूं चोटे-चोटे यह पीस बनाने बहुत अच्छे लगते हैं मुझे तो अब मैं इसको बनाना बताती हूं कि कैसे बनाया है इसको मैंने तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं बनाने से पहले इसके लिए क्या चाहिए एक तो यह देखिए मैंने यह ओफ वाइट कलर की वूल लिए यह बहुत सॉफ्ट वूल है वर्दमान की यह थ्री प्लाई वूल है इनर के लिए सॉफ्ट पूल ठीक रहती है और दस नंबर क कि मैंने यह निडल यूज करी है और सिलने के लिए एक सुई चाहिए हमें यह बस इन तीन चीजों से यह छोटा सा बेबी इनर रेडी हो जाएगा तो अब इसका देखिए मैंने एक पल्ला रेडी कर रखा है यह मैं एक पल्ला आपको दिखाती हूँ एक साइड इसकी और यह इस तरह से और दूसरी जो साइड है पल्ला इसका इसी तरह से बनेगा सेम इसी तरह से बनेगा और कुछ नहीं करना हमें इसी तरह से बना के यहां से दोनों को जोइंट कर देना और यहां से लेके यहां तक नीचे तक फिर उसको सिल देना है और अब यह है यह नीचे से शुरू होगा हुआ हुआ है इसके मैंने यहां पे 50 फंक्राइप डाले हैं 50 फंक्राइप कोई कुदे करता है। कोई स्टिचिस केता है तो यह 50 फंदे डालके मैंने और यह 8罫 दाईया दी हैं 8 सिलाइयों से यह 4 धारी बन गई एक दो थीन चार चार धारी बन गई उसके बाए यहां से लेके इन चार धारी के ऊपर और यहां से इसके नीची यहां पर मैंने नंत्तुफफ नैज ला जो पल्ला है वो भी यहां तक मैंने रेडी कर रखं़ है कि और उसके बाद यह वला पाट मैं बता तक यह का से बनायां कि इस में देखिए जिए दोसरा पार्ट भी मैंने इतना रेडी कर रख्थ है आठ से लाई ये 45 ये और अब मैं ये वाला पार्ट शुरू कर रही हूँ ये कटाई जो है ये शुरू कर रही हूँ कैसे बनेगी कटाई तो इसके लिए ये देखिए ये 45 से लाई के बाद हम शुरू कर रहे हैं आठ फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ और उसके बाद एक फंदा ऐसे पलट के और दो फंदों का एक फंदा कर लेंगे और फिर ये पूरी सिलाई नहीं और 10 फंदों तक हम ये सीधे फंदे बना लेंगे 10 फंदे यहां पर छोड़ देंगे इधर से 2, 4, 6, 8, 10 फंदे छोड़ के यहां तक हम पूरी सिलाई ये सीधे सीधे बना लेंगे दो, चार, छे, आठ, दस अब ये देखिए आठ फंदे तो हमें ये सीधे बनाने हैं और इनसे दो फंदों का एक फंदा करेंगे आगे से और फिर ये आठ फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ और रोंग साइट से ये फंदा में बेना बनाए और अब ये देखिए ये जो दस फंदे हैं ये सीधे बनाएं ये इसको थागे को उस तरफ रखेंगे ये तब ही हमारा यहां पे किनारी बनेगी आठ फंदे सीधे एक, दो, तीन हो गए चार, पांच, छे, साथ, और आठ और ये जो नुवा फंदा था जो हमने दो का एक करा था इसको हम उतार लेंगे, स्किप करेंगे, ऐसे, बनाएंगे नी और बाकी ये फंदे उल्टे बनाएंगे जहां तक हमने दो का एक करा था, वहां तक बनाएंगे जहां तक हमने दो का एक बनाएंगे अब ये देखी, दो, चार, छे, आठ और ये नुवा फंदा था जो हमने दो का एक करा था, उसको छोड़के बाकी फंदे हमने उल्टे बना लेने हैं ये वाला फंदा वो था, जो दो का एक करा था इसको स्किप करेंगे, फिर ये फंदे सीधे ये आठ फंदे सीधे और लास्ट वाला फंदा ये अब सीधी तरब से फिर से ये आठ फंदे सीधे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ और फिर से ये नूमा फंदा जो है इसको हम पलट के और दो का एक करेंगे और फिर ये सारी सिलाई सीधे नी देंगे लास्ट वाले नो फंदे छोड़ देंगे दस फंदे वहाँ पे फिर हमें कटाई करनी है दो का एक करना है अब ये देखिए दस फंदे दो चार छे आठ और ये दो फंदों का एक फंदा करेंगे सीधी सिलाई डाल के और उल्टी तरफ से ये आठ आठ फंदे सीधे बनाएंगे और जो हमने दो का एक करा है उसको हम स्किप करेंगे अब देखिए रोंग सेड़ एक पर फिर से बता देती हूँ आठ फंदे सीधे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और ये जो दो का एक करा था इसको स्किप करेंगे और बाकी फंदे उल्टे और वहाँ से आठ फंदे फिर से हम सीधे बनाएंगे अध़ाव ये बनाएंगे बनाएंगे खादी फ्हादू अधा जो दो करेंगे बनाएंगे नदी हिए उल्टे से नकी प्रफे भी ने दुटे आएंगे लिए ये नेधा इस आठी इसकान स फंदे उल्यागे जो भादी आधासने आठ टॉसिट्टू आठी रोड़के प्ह कि यह वह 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 फंद है ना जिसको हमने दो का एक करा था इसको स्किप करेंगे और दो चार चे आठ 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 फंदे फिर से सीधे इस तरह से हमें छे बार कटाई करनी है तो यह देखिए हमारी कटाई देखिए यह पार्ट मैंने कम्प्लीट कर लिया इसकी छे फंदे मैंने कम करें एक दो तीन चार पांच छे छे फंदे इधर से कटाई छे फंदे इधर से कटाई तो अब हम इसका यह वाला पार्ट बनाएंगे यह वाला तो अब यह सारी सीधी सीधी सिलाईयां देंगे यहा कि उल्टी तरफ से भी सीधी और सीधी तरफ से भी सीधी सारे फंदे सीधे सीधे बनाएंगे कि अब इसमें कोई कटाई नहीं होगी कि अब यह पूरी सिलाई सीधी बनाएंगे सीधी से लाई हो गई अब उल्टी तरफ से भी पूरी सिलाई सीधी रहेगी यह वाली तो अब यह हम सीधी तरफ से भी सीधी और उल्टी तरफ से भी उल्टी सिलाई दे लेंगे ना कोई फंदा इसमें खटाना है ना कोई बढ़ाना है तो अब यह देखी यह मैंने बना लिया इसका यह एक दो तीन चार पांच पांच धारी आई हैं पांच धारी के लिए इसकी दस सिलाईया मैंने यहां पे दी हैं और अब इसकी यह वले स्ट्रिप बनाएंगे हम इसकी स्ट्रिप बनाने के लिए यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ फंदे यह और एक यह नुवा फंदा जो हमने उसके लिए लिया था कटिंग वला तो नुव फंदे लेकि फिर हम यही से वापस मुड़ जाएंगे और यहां से इन नुव फंदों से स्ट्रिप बनाएंगे हम और फिर से यही से वापस तो इस स्ट्रेस से मैं यह स्ट्रेप कम्प्लीट कर लेती हूँ और फिर मैं दिखाती हूँ कितनी धारी बनाएं स्ट्रेप के यह देखिए मैंने अब बारा इसकी धारी दे लिए हैं यह स्ट्रेप मेरा रेडी हो गया इसमें मैंने एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा बारा धारी दी हैं और अब यह हम दूसरा स्ट्रेप रेडी करेंगे और यह बीच वाले फंदे कटा दें कुछ थोड़ा सा लंबा छोड़के कटिंग के लिए और यह वले फंदे मैं दूसरी सिलाई में डाल लूँगी और इस फंद इस सिलाई से अब यहां से यहां से नो फंदे छोड़के दो चार छे आठ और यह नो नो फंदे छोड़के बाकी सारे फंदे मैं बंद कर दोंगे इस फंदे को बंद करने का तरीका अपना अपने हार किसी को जैसे इजी लगता है वैसे बंद कीजिए इस नो बंद कीजिए आ. झाल दो, चार, चे, आठ और नुए अब यह देखिए मेरे नो फंदे रहागे दो, चार, चे, आठ और नुए और इन नो फंदों से हम सीधा-सीधा फिर से स्टिप बना लेंगे बारा धारी इसकी देखे 24 से लाइयों में बारा धारी बन जाएंगी तो अब यह मैं स्टिप रेडी कर लेती हूँ, फिर मैं दिखाती हूँ यह देखिए मेरे यह दोनो पले रेडी हो गए हैं, दोनो स्टिप भी रेडी हो गए हैं अब हमें इन दोनों को अटेच करना है यहां से इन दोनों फंदों को यहां से यह देखी ऐसे रखके यह भी सीधी साइड और इसकी सीधी साइड इस तरह से इसके ऊपर और यहां से फंदों को हम बंद करेंगे दोनों सीधी तरफ अंदर की तरफ है मेरी और यह फंदे हम इस तरह से बंद करेंगे झाल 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 यहां से मैं सिलने के लिए थोड़ा सा रख दूंगी दागा और अब हम इस पले को भी अटेज़ करेंगे झाल झाल तो अब ये देखिए हमारा इनर रेडी हो गया है अब सिर्फ यहां से मुझे सिलना है यहां से लेके यहां तक नीचे और इधर भी नीचे से सिलाई करके और आप मैं रेडी करके दिखाती हूँ इसको स्टेच करके दिखाती हूँ मैं यह देखे अब यह सिलके रेडी हो गया मेरा इसको मैंने यहां से जहां पर मेरा हमने कटाई शुरू करी थी यहां से और यहां तक पूरा सिल दिया और इधर से भी ऐसे जहां से कटाई शुरू करी थी वहां से यहां तक हमने सिल दिया तो यह सिलने के बाद मेरा रेडी हो गया है आपने मेरा वीडियो एंड तक देखा उसके लिए थेंक्यू